हुए दिख रहा है और वो है आपके लिए ITC. जरा इसका चार्ट पुल अप करिए, डेज लो पर ये ट्रेड कर रहा है, साढ़े चार परसेंट का कट आपको ITC में आते हुए दिखेगा। आ, करीब तीस पॉइंट गिरावट में कंट्रीब्यूशन आपको ITC की तरफ से आते हुए दिख रहा है। क्यों आज इतना बड़ा कट आया है, क्या है कंसर्न्स ITC के, एक बार समझते हैं। नुपुर है हमारे साथ। नुपुर बताइए, सडनली ITC में क्या हो गया?
बिल्कुल, कंपनी जो ब्रिटिश अमेरिकन टोबैको कंपनी है उनकी कंपनी में करीबन 29 परसेंट की हिस्सेदारी। आज उनके नतीजे आए और प्रेस रिलीज में इंटरेस्टिंग फैक्ट सामने आए, जहां पे उन्होंने क्लियरली कहा है कि ITC में हिस्सा बेचने के लिए अब कंपनी काम कर रही है, उस प्रोसेस को पूरा करने के लिए कंपनी काम करती हुई दिख रही है। ब्रिटिश अमेरिकन टोबैको कंपनी जिसकी हिस्सेदारी है ITC में करीबन 29 परसेंट की, उन्होंने प्रेस रिलीज में ये क्लियर कर दिया कि रेगुलेटरी अप्रूवल जो है उसके प्रोसेस पर अब कंपनी काम करती हुई दिख रही है और जो स्टेक है ITC में उसे बेचकर जल्दी फंड्स को रीअलोकेट भी करती हुई दिखेगी। तो जो हिस्सा है उसे मोनेटाइज करना है अब बैट को जल्दी ही, और ITC में जो 29 परसेंट की हिस्सेदारी है इक्विटी टर्म्स में, वैल्यू टर्म्स में देखेंगे तो करीबन डेढ़ लाख करोड़ रुपए के आसपास की हिस्सेदारी है, उसे बेचना चाहती है। हालांकि दिसंबर में जब एनालिस्ट मीट हुई थी बैट की, तब उन्होंने क्लियरली कहा था कि हाँ हम इस इस प्रोसेस के लिए तैयार हैं और इसी पर तैयारी कर रहे हैं। लेकिन आज जब नतीजे आए बैट के तो उसके प्रेस रिलीज में ऑफिशियल अनाउंसमेंट आ चुका है कि वो अब हिस्सेदारी बेचने वाले हैं। अब सवाल यही है कि कितनी बेचेंगे, किस भाव पे बेचेंगे और फिर जो रीलोकेट करेंगे, तो क्योंकि फिलहाल देखें तो वीएसटी इंडस्ट्रीज़ में भी बैट की हिस्सेदारी है बत्तीस परसेंट के आसपास की, तो रीएलोकेट होके ये फंड्स कहाँ जाते हैं इसी पर सवाल है। और जब डीमर्जर की बात आई थी होटल की, तब यही सवाल था कि क्या बैट अपनी हिस्सेदारी बेचेगा और अगर बेचेगा तो ITC खरीदेगा क्या? इन सब सवालों के जवाब अभी बाकी है, क्योंकि बैट ने सिर्फ इतना ही कहा है अपनी प्रेस रिलीज में कि बेचने के लिए तैयार है हिस्सेदारी 29 परसेंट की, मोनेटाइज करेगी, रीएलोकेट करेगी फंड्स को और जो है इसके रेगुलेटरी प्रोसेस पर कंपनी पूरी तरह से काम कर रही है।
ओके, तो ये है इंटरेस्टिंग खबर। अनिल जी, ये पहले भी आ चुकी है बात, बैट या ब्रिटिश अमेरिकन टोबैको, ऐसी खबर पहली बार नहीं आई कि वो ITC में स्टेक सेल कर सकते हैं, बट इस बार उनके अर्निंग्स रिलीज में क्लियरली लिखा है कि हम एक्सप्लोर कर रहे हैं और शायद आगे इस पर फैसला भी ले सकते हैं। उनतीस परसेंट हिस्सा है, अब कितना बेचते हैं ये हमें नहीं पता, बट कैसे देखना चाहिए इस डेवलपमेंट को सर ITC के लिए?
बेचे तो बेचने तो क्या फ़र्क पड़ता है। ए, एक बार नुपुर है आपके साथ, और मुझे याद है पिछली बार भी इस तरह की चर्चाएं आई थी तो नुपुर का ये कहना था कि शायद सबसे ज़्यादा ग्रोथ सिगरेट वॉल्यूम में अगर कहीं दिख रही तो शायद वो अभी तक इंडियन मार्केट्स में ही। नुपुर, राइट?
मार्केट्स में ही दिखी है।
करेक्ट। तो अगर आपका सबसे ग्रोइंग मार्केट है और उसमें आपको अगर कोई कंपनी बेचनी है, आपको स्टेक बेचनी है तो बेच दीजिए। अब पॉइंट क्या है, अब उनतीस परसेंट स्टेक ITC के पास है, तो माफ़ कीजिएगा बैट के पास है, कैसे बेचेंगे मार्केट में उनतीस परसेंट ऐसे ही फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट के तौर पर या स्ट्रेटेजिक स्टेक मानकर किसी को बेचेंगे, ये बड़ी चीज़ है। सो आई थिंक स्ट्रेटेजिकली अगर कोई बेचने की कोशिश करता है तो ITC के लिए पॉजिटिव होगा। अगर मार्केट में।
तब तक स्टॉक पर थोड़ा दबाव, बस इतनी सी बात है। बाकी अगर बैट इतने लंबे समय तक होल्ड करने के बाद, इतनी अच्छी तेजी के बाद ITC अगर बेचता है तो गलत कुछ भी नहीं है, बेचा जा सकता है। लेकिन मुझे जो लगता है, जो समझ में आता है, हो सकता है बैट थोड़ी बहुत स्टेक बेचे, शायद पूरा न बेचे, अगर उनको मार्केट में बेचना है। अगर उनको कोई स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर मिल जाए जो पूरी की पूरी उनतीस परसेंट ले ले और बोले कि बाकी के लिए भी मैं बीस परसेंट के लिए ओपन ऑफर लेके आऊँगा या पच्चीस परसेंट के लिए ओपन ऑफर लेके आऊँगा, ऐसा कोई मिले तब तो एक अलग बात है। क्या ऐसा हो सकता है? दीप जरा सोचिए, क्या हिंदुस्तान में ऐसी कोई कंपनियां हैं, ऐसे कोई ग्रुप हैं जो इतना पैसा डालकर ITC को खरीद सकते हैं? इसका जवाब हाँ है। बहुत सारे लोग हैं जो इतनी बड़ी प्रोफेशनली मैनेज ITC जैसी कंपनी को खरीदना चाहेंगे। क्या हिंदुस्तान हिंदुस्तान के बाहर ऐसे कोई लोग हैं जो स्ट्रेटेजिकली ITC को खरीद सकते हैं? क्यों नहीं? बहुत सारी कंपनियां हैं जिनके पास बहुत पैसा है और ITC जैसी परफेक्ट प्रोफेशनली मैनेज कंपनी को कौन नहीं लेना चाहेगा। इंटरेस्टिंग होगा, मुझे नहीं पता किस तरह से डील होगी, बैट मार्केट में बेचेगा, स्ट्रेटेजिकली बेचेगा, कौन खरीदेगा, कब होगा, लेकिन अगर होता है तो मुझे नहीं लगता कि। और एक चीज़ सिंपल सी चीज़ है, स्टेक बिके ना बिके, ITC की सिगरेट बिकना बंद हो रही है क्या इस खबर से? क्या कुछ और हो रहा है? सो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये छोटे मोटी खबरों की वजह से हल्के फुल्के करेक्शन होते हैं, ये चलते रहते हैं। लेकिन मैं ITC पर पॉजिटिव था, हूँ और रहूँगा। हाँ, जब तक ये खबरें क्लियर नहीं होती तब तक स्टॉक के लिए बढ़ पाना, भाग पाना, दौड़ पाना थोड़ा मुश्किल रहेगा, विच इज़ फाइन. हर रोज़ आपका शेयर बढ़े, आप ये तो सोचिए ना कि इतनी बड़ी स्टेक भी लोग खरीदने को तैयार बैठे हैं, इसका मतलब कुछ तो अच्छा है कंपनी में। सो ये तो इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। आगे मैं ये देखना चाहता हूँ कि बैट का बेचना इंपॉर्टेंट नहीं है, मेरे लिए इंपॉर्टेंट है कि खरीदेगा कौन। बैट का बेचना इंपॉर्टेंट है तो सिर्फ इतना है कि मार्केट में बेचते या स्ट्रेटेजिकली। अगर मार्केट में बेचते तो कौन लेता है, किसी को सोच समझ कर दिया जाता है तो कौन लेता है। नूपुर को कहिए उस पर काम करिए।
<laughs>